गुड मॉर्निंग दोस्तों, स्वागत है मॉर्निंग क्लास के टारगेट ट्वेंटी चित्रकला के आज के इस वीडियो में। मित्रों, इस वीडियो में हम पढ़ते हैं रिवीजन क्लास के कुछ बेहतरीन क्वेश्चन और कुछ नए क्वेश्चन। लेकिन चलिए आज हम लिए हैं रिवीजन क्लास के कुछ बेहतरीन क्वेश्चन बैक टू बैक। तो चलिए फटाफट कमेंट बॉक्स में कमेंट कर लीजिए और रिवीजन भी कर लीजिए इन प्रश्नों को, क्योंकि बहुत नज़दीक अपना एग्जाम है। तो चलिए मित्रों शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन पहला क्वेश्चन पूछ रहा है, भारतीय चित्रकला में सर्वप्रथम छतों पर बने चित्रों के उदाहरण किस गुफा से प्राप्त हुए? भारतीय चित्रकला में सर्वप्रथम छतों पर बने चित्रों के उदाहरण इनमें से कौन से गुफा से प्राप्त हुए हैं? अजंता गुफा से, शीतलवासन गुफा से, भीमबेटका गुफा से या जोगीमारा गुफा से? तो मित्रों पहले का जो राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा डी, जोगीमारा गुफा से। कहाँ से? जोगीमारा गुफा से। अगला पूछ रहा है, बाघ गुफा चित्रों में उपयोग की जाने वाली तकनीक फ्रेस्को, इम्पेस्टो, टेम्परा या स्क्रैच तकनीक। तो बाघ गुफा के जो चित्र हैं उसमें कौन सी तकनीक उपयोग की गई है? तो मित्रों दूसरे का राइट आंसर हो जाएगा आपका सी, टेम्परा। कौन सी तकनीक? टेम्परा। ठीक है, आगे बढ़ा जाए। अगला पूछ रहा है, अजंता की गुफा क्रमांक 26 में यानी गुफा संख्या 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 26 में बनी महापरिनिर्वाण की मूर्ति बुद्ध के जीवन की किस घटना से संबंधित है? जन्म से, विवाह से, घर छोड़कर जाना या मृत्यु से? तो अजंता की गुफा संख्या 26 में बनी है महापरिनिर्वाण की मूर्ति है, तो बुद्ध के किस जीवन की घटना से संबंध रखती है ये? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, मृत्यु से। महापरिनिर्वाण बुद्ध के शब्दों में क्या है? मृत्यु है, यानी मृत्यु से। ठीक है, अगला है, कला सिद्धांत से संबंधित प्रभाविता का उत्तम उदाहरण निम्नलिखित में से किस कलाकृति में देखा जा सकता है? राहुल समर्पण, बेसातर जातक, कपि जातक, मरती हुई राजकुमारी। ठीक है, तो प्रभाविता का उत्तम उदाहरण इनमें से किस कलाकृति में देखा जा सकता है? तो चौथे का राइट आंसर हो जाएगा मित्रों ए, राहुल समर्पण। क्या? राहुल समर्पण। ठीक है, ये सभी दोहराने वाले क्वेश्चन लिए गए हैं, ध्यान से दीजिएगा। अगला है, जोगीमारा किस लिए प्रसिद्ध है? मूर्तियों के लिए, भित्ति चित्र के लिए, योगियों की समाधि के लिए या इनमें से किसी के लिए नहीं? तो जोगीमारा जो है वो प्रसिद्ध है मित्रों, आपका राइट आंसर हो जाएगा बी, भित्ति चित्र के लिए जोगीमारा प्रसिद्ध है। ठीक है, अगला है, बादामी गुफाओं को इनमें से किसके तहत विकसित किया गया? वाकाटक, गुप्त, सातवाहन या चालुक्यों के द्वारा। तो बादामी जो गुफाएं हैं किसके तहत ये विकसित किया गया है? तो इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा मित्रों डी, चालुक्यों के द्वारा। किसके द्वारा? चालुक्यों के द्वारा।
आइए अगला है, अजंता गुफाओं का कब पता चला? अजंता गुफाओं का पता कब चला? 1825 में, 1819 में, 1820 या 1827 में? तो मित्रों इसका जो आपका राइट आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बी, 1819 में। कब पता चला? 1819 में। अगला पूछ रहा है, जोगीमारा गुफा की लंबाई है 10 फीट, 6 फीट, 16 फीट या 7 फीट। ठीक है, तो जोगीमारा गुफा की जो लंबाई है वो है मित्रों 10 फीट की। कितने फीट की? 10 फीट की उसकी लंबाई है। लंबाई है, ध्यान दीजिएगा, लंबाई। ठीक है, अगला है, जोगीमारा गुफा में ईसा से कितने वर्ष पूर्व के चित्र मिलते हैं? 105 वर्ष पूर्व के, 160 वर्ष पूर्व के, 300 वर्ष पूर्व के या 270 ईसा वर्ष पूर्व के। तो कितने ईसा वर्ष पूर्व के जोगीमारा में जो है चित्र मिलते हैं? तो इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा मित्रों सी, 300 ईसा पूर्व के जोगीमारा गुफा में क्या मिलते हैं? चित्र मिलते हैं। अगला है, अजंता गुफाओं में गुफा संख्या कितने में फाइटिंग बुल विषय पर एक चित्रकारी है? एक में, दो में, नौ में या दस में? तो कौन सी गुफा संख्या है जिसमें फाइटिंग बुल विषय पर एक चित्रकारी यानी फाइटिंग बुल चित्रित है? तो इसका आपका राइट आंसर हो जाएगा मित्रों बी, गुफा संख्या एक में जो है वो फाइटिंग बुल चित्रकारी है यानी चित्र है। ठीक है, दो बैलों की लड़ाई जिसको बोलते हैं फाइटिंग बुल। अगला कह रहा है, हड़प्पा सभ्यता के स्थल लोथल और धोलावीरा स्थित है पाकिस्तान में, अफगानिस्तान में, तिब्बत में या भारत में? तो हड़प्पा सभ्यता के दो स्थल हैं जिनका नाम है लोथल और धोलावीरा। वो कहाँ स्थित है? तो मित्रों वो स्थित है इंडिया में यानी भारत में। ठीक है, अगला है, राजस्थान में स्थित समकालीन सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल है आहड़, लोथल, हड़प्पा, धोलावीरा। तो राजस्थान में स्थित है समकालीन सिंधु घाटी सभ्यता का स्थल और उस स्थल का मित्रों नाम है Ahar. A is the right answer. क्या होगा? आहड़। अगला पूछ रहा है, हुसैन द्वारा उपयोग किया जाने वाला सबसे आम जानवर कौन सा है? हाथी, गाय, घोड़ा या ऊंट?
तो हुसैन यानी एम एफ हुसैन चित्रकार जो थे उनके द्वारा उपयोग किया जाने वाला आम जानवर कौन सा था? तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका सी, घोड़ा। घोड़े के चित्र उन्होंने बहुत सारे बनाए हैं और सब घोड़े के चित्र बनाते थे। और उन्होंने एक कोटेशन, एक शब्द कहा था कि घोड़ा दौड़ाता हूँ तो फिल्में बनाता हूँ, यानी घोड़े की जो रेसिंग होती है उसके बहुत शौकीन थे वो, और उसमें जो भी पैसा लगाते थे उसको जीतते थे तो यह क्या होते थे, फिल्म बनाते थे। ठीक है, फिल्में बनाते थे। अगला, भारत सरकार ने वर्ष 2007 में एक प्रसिद्ध छापा कलाकार को मरणोपरांत पद्म भूषण उपाधि से अलंकृत किया। वह चित्रकार कौन है इनमें से? एम एफ हुसैन साहब, रामकिंकर बैज, के लक्ष्मा गौड़, सोमनाथ होर। तो 2007 में उनको मरणोपरांत पद्म भूषण उपाधि दिया गया। छापा कलाकार थे वो, तो कौन है वो? तो इसका राइट आंसर है आपका मित्रों डी, सोमनाथ होर है वो। कौन थे? सोमनाथ होर। अगला है, समकालीन भारतीय छापा कलाकार अनुपम सूद द्वारा बनाए गए छापा चित्र का शीर्षक है आदम और हवा, दीवारों से सरोकार, एक गुलाब का जन्म, पुरुष और प्रकृति। तो समकालीन कला छापा कलाकार अनुपम सूद हैं, तो छापा चित्र का उनके शीर्षक क्या है? तो है मित्रों उसका शीर्षक बी, दीवारों के सरोकार, दीवारों से सरोकार। अगला है, भारतीय कलाकार हरेन दास किस चीज़ के लिए प्रख्यात है? मुद्रण, फोटोग्राफी, मूर्तिकला, वास्तुकला। तो भारतीय कलाकार हरेन दास हैं, इनमें से किस चीज़ के लिए वो प्रख्यात हैं? तो मित्रों इसका राइट आंसर हो जाएगा ए, मुद्रण के लिए। किसके लिए? मुद्रण के लिए। अगला है, बैंगनी रंग विरोधी है नीले का, हरे का, पीले का या लाल का। तो जो बैंगनी रंग है वो मित्रों विरोधी है आपके पीले का। ठीक है, इसका विरोधी है, पीले रंग का विरोधी है। अगला है, निम्न में से सबसे मुलायम नोक वाली पेंसिल है H B, two B, four B या नाइन बी। ठीक है, तो निम्न में से सबसे मुलायम नोक वाली पेंसिल कौन सी है? तो मित्रों इसका राइट आंसर हो जाएगा डी, नाइन बी पेंसिल जो है सबसे मुलायम नोक वाली पेंसिल है। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखिए क्या पूछ रहा है। अगला है, परिप्रेक्ष्य की दृष्टि से हमें घन के कितने पक्ष दिखाई पड़ते हैं? पाँच, तीन, छः या चार। घन कुछ ऐसा होता है, देखिएगा ऐसे होता है घन। ठीक है, अब परिप्रेक्ष्य की दृष्टि से मतलब आपके सामने देखने के हिसाब से कितने घन के आपके जो है पक्ष दिखाई पड़ते हैं। लीडो का ही गोटी एक रख लीजिए सामने, तो कितने पक्ष आपको दिखाई पड़ेंगे? एक, दो और एक तीन। बस तीन ही आपको सामने दिखाई देगा जब तक उसको छुएंगे नहीं। <clears throat> तो मित्रों इस हिसाब से इस क्वेश्चन का आपका राइट आंसर हो जाता है उन्नीस नंबर का बी तीन। ठीक है, घन के कितने पक्ष दिखाई पड़ते हैं? तीन। तो चित्र के माध्यम से भी आपको समझ में आ गया होगा। आइए इस वीडियो का आखिरी क्वेश्चन देखिए, टारगेट ट्वेंटी चित्रकला रिवीजन क्लास की। रौद्र रस का रंग क्या है? नीला, काला, लाल या पीला? तो जो रौद्र रस है उसका रंग क्या है? तो मित्रों उसका रंग है आपका लाल। क्या है? लाल। तो मित्रों अगर टारगेट ट्वेंटी चित्रकला की आज की वीडियो आपको पसंद आई हो तो प्लीज़ लाइक करिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिएगा, कमेंट करिएगा अच्छे अच्छे, ताकि जो भी पढ़े जो भी देखे उनको अच्छा लगे। छोटे मोटे कमेंट्स कुछ लोग करते हैं, उन भाई बहनों से भी रिक्वेस्ट है कि वो भी कमेंट्स करें। देखिए फॉल्ट होता है, गलती हो जाती है क्वेश्चनों में, तो उसके लिए कमेंट करते हैं तो मुझे कोई प्रॉब्लम नहीं होता है, उसका मैं सोल्यूशन दूंगा। यहाँ तक कि उसमें कुछ लोग खुद भी सोल्यूशन पुटअप करते हैं, लेकिन कमेंट में मुझे ऐसा नहीं लगना चाहिए कि आप लोग जो है लड़ने लगे एक दूसरे से, इस तरह का मत करिएगा। देखिए गलती आपसे भी होती है, हमसे होती है, सबसे होती रहती हैं, तो उसको हम लोग जो है इग्नोर करना सीखेंगे और उस पर हम लोग एक्सेप्ट करना सीखेंगे कि हाँ सर ये ठीक नहीं, ये ठीक है। तो इसमें एक ही दो लोग हैं, बाकी सभी लोग बहुत अच्छे हैं और सब लोग एक दूसरे का सपोर्ट करते हैं। इसके लिए आप लोग का धन्यवाद मित्रों। तो मित्रों इन्हीं बातों के साथ दीजिए आज का इजाज़त, कल फिर मिलते हैं इसी समय से टाइम लेकर कुछ और।